कुछ ऐसे kitchen tips जो बहुत ही ज़्यादा यूनिक हैं और आपके बहुत ही ज़्यादा काम भी आएंगे और इस बेहतरीन टिप्स को अगर आप एक बार देखेंगे तो ट्राई ज़रूर करेंगे। Hello everyone and welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। घर में जब फॉइल पेपर ख़त्म हो जाती है तो हम क्या करते हैं, इस डिब्बों को बेकार समझ के डस्टबिन में फेंक देते हैं, लेकिन इसको ना फेंके ना बहुत ही अच्छी तरीके से इसको यूज़ में लिया जा सकता है, क्योंकि देखिए इसमें काफ़ी सारे स्पेस है, तो इसको हम ना फेंक के इसको हम यूज़ में लेंगे। लेकिन कैसे लेंगे चलिए इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। तो देखिए हमारे घर में जो इस तरीके का चम्मच, फॉग वाला चम्मच, पुराना नाइफ, पिलर जो होते हैं ना, उसको हम अच्छे से अरेंज करके नहीं रख पाते हैं, किसी पन्नी में बांध के उसको रख देते हैं, क्योंकि हम एक्स्ट्रा चम्मच भी रखते हैं तो जिनको डेली यूज़ नहीं किया जाता है, जब गेस्ट वगैरह आते हैं तभी हम यूज़ करते हैं, तो उसको पन्नी में रखते हैं तो अच्छा भी नहीं लगता है। तो क्या आप क्या कीजिए, इस तरीके का जो फॉइल पेपर का बॉक्स है उसको ना फेंक के आप जितने मतलब आपके घर में जितने भी चम्मच वगैरह है, नाइफ़ है, जो भी है जिनको आप यूज़ नहीं करते हो लेकिन वो कभी-कभी काम में आता है, तो उन सभी चीज़ों को जो छोटे-छोटे चीज़ है उनको आप इस तरह से इस फॉइल पेपर बॉक्स में रख दीजिए। इससे कि धूल मिट्टी नहीं पड़ेगा और इसको आप kitchen कैबिनेट में या तो फिर आप शोकेस में भी रख सकते हैं, तो इसमें गंदगी नहीं पड़ेगा, ये दिखने में भी अच्छा लगेगा और अच्छे से अरेंज होके भी रहेगा। जितने भी चम्मच था सभी चम्मच को मैंने डाल दिया है क्योंकि इसमें बहुत ही स्पेस होती है। बस रबर बैंड से इसको टाई कर दीजिए तो ये अच्छे से बंद हो जाएगा। और ये एकदम फ्री का जुगाड़ है, इसके लिए आपको अलग सा ऑर्गेनाइज़र खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, इसके लिए पैसा खर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगली बार से जब भी आपके घर में फॉइल पेपर का डिब्बा खाली हो तो इस तरीके से उसको यूज़ में लिया कीजिए। मेरी अगली टिप है छाता को लेके। छाता का यूज़ ज़्यादातर बरसात के मौसम में होता है, तो बरसात के मौसम जाने के बाद छाता घर में ऐसे ही बंद रखा रहता है। तो आपने देखे होंगे छाता में से बहुत ही बुरा बैड स्मेल आता है, इसको अगर सही से हम मेंटेन करके ना रखें तो। और कई बार क्या होता है कि छाता का बीच बीच में वाइट वाइट कलर का फंगस भी आ जाती है जो बहुत ही बुरा लगता है और अजीब सा एक स्मेल भी आने लगती है। तो इससे बचने के लिए आपको क्या करना है, आपको लेना है टेलकम पाउडर। टेलकम पाउडर लेके इस तरह से छाता का जो एक एक फोल्ड है, एक एक फोल्ड में इस तरह से टेलकम पाउडर को स्प्रिंकल कर दीजिए और फिर आप छाता को बंद करके रख लीजिए। उसके बाद आप नेक्स्ट टाइम जब छाता को यूज़ करने के लिए लेंगे तब देखेंगे छाता में से बैड स्मेल भी नहीं आएगा और जो वाइट कलर का फंगस दिखता था वो भी नहीं दिखेगा। और भीगा हुआ छाता को कभी भी आप फोल्ड करके ना रखें, उसको अच्छे से धूप में या पंखे की हवा में उसको सुखा लीजिए। उसके बाद इस तरह से पाउडर स्प्रिंकल करके रख दीजिए। आप चाहें तो एक पुराना सॉक्स इसमें कवर कर दीजिए, उसके बाद ना इसको रखिए। इससे कि आपका छाता कभी भी गंदा नहीं होगा। और इस तरह से अगर छाता को रखा जाए तो ना इसमें फंगस आएगा ना बैड स्मेल आएगा। तो I hope ये टिप आप सभी के लिए बहुत ही यूज़फुल रहा होगा।
और अभी मैं आपको एक यूज़फुल प्रोटेक्टर बना के दिखाऊंगी जो आप सबको बहुत ही पसंद आएगा, आप सबके लिए बहुत ही यूज़फुल रहेगा। तो इसके लिए हमें चाहिए पन्नी यानी कि पॉलीथीन। तो मार्केट से जब हम सब्जी खरीद के लेके आते हैं तो सब्जी के साथ तो इस तरह का पॉलीथीन मिलता है, तो वही वाला पॉलीथीन आप ले लीजिए और इसको कट कर लीजिए। इसका आगे वाला और पीछे वाला जो हिस्सा है उसको कट कर लीजिए और मिडिल वाला जो हिस्सा है वही वाला चाहिए। अभी जो ये मिडिल वाला हिस्सा है ना, इसको भी हम साइड से कट कर लेंगे ताकि हमें ये पन्नी लंबाई में मिल जाए। तो देखिए कुछ इस तरह से मैंने इसको कट कर लिया है। और देखिए ये इतना लंबा है, इतना लंबा भी हमें नहीं चाहिए। तो ये हम बना रहे हैं कंघी प्रोटेक्टर यानी कि कॉम्ब प्रोटेक्टर, ठीक है ना। तो देखिए किस तरह से मैं बना रही हूँ। तो इसको हम कट करेंगे तो मैंने पहले ना इसका नापी ले लिया है और नापी से थोड़ा सा पन्नी को बड़ा रखेंगे, क्योंकि पॉलीथीन को जब हम कंघी का दांत में घुसाएंगे तो क्या होगा ना कि थोड़ा सा पन्नी छोटा ना पड़ जाए, तो इसीलिए मैंने देखिए पन्नी को ना नापी के हिसाब से थोड़ा सा बड़ा ही रखा है। तो इस हिसाब से आप कर लीजिएगा। और अभी देखिए दांत में इस तरह से पन्नी को घुसाना है, कंघी का जो दांत है उसमें आराम से ये घुस जाएगा। तो एक एक दांत में पन्नी को आप अच्छे से घुस घुसा लीजिएगा। तो देखिए इस तरह से इस तरह से डालने से ना बहुत ही आसानी से ये डल जाएगा। और ये एक बहुत ही अच्छा प्रोटेक्टर है और ये फ्री में बन जाएगा। देखिए इस तरह का पन्नी तो हम सबके घर में रहता है, वो भी पड़ा रहता है, तो उसको हम इस तरह से यूज़ में ले सकेंगे। आप चाहे तो इस तरह से ना बहुत सारा पॉलीथीन को इकट्ठा करके रख सकते हैं और जब आपको कॉम करना होगा तो इस तरह से बस कॉम में पॉलीथीन को डाल लीजिए और उसके बाद आप कॉम करें। तो देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया सा कॉम प्रोटेक्टर बनके तैयार हो चुका है और ये बिल्कुल फ्री में बना है और इसको बनाने के लिए ज़्यादा तामझाम भी नहीं। अब साइड साइड का जो पॉलीथीन है इसको कट कर लीजिए। तो देखिए थोड़ा सा एक्स्ट्रा था तो मैंने सोचा इसको कट कर लेती हूँ। और इस तरह का कॉम से अगर हम अपने हेयर को कॉम करेंगे तो हम सबके लिए बहुत ही यूज़फुल रहेगा, क्योंकि देखिए सबका बाल ना अलग अलग होता है। किसी का हेयर फॉल है, किसी का डैंड्रफ का प्रॉब्लम है और किसी का बालों में ना जुई भी रहता है। लेकिन अगर इस तरह का कॉम प्रोटेक्टर हम खुद ही बना के यूज़ करते हैं तो हमारे लिए बहुत ही यूज़फुल रहता है। तो देखिए इस तरह से मैं देखिए कंघी करके मैं दिखा रही हूँ। और इसके बाद जितने भी बाल जो फंसेगा ना इस कॉम में और इस तरह से फंसेगा, जिससे कि ना कॉम गंदा भी नहीं होगा। अब हम क्या करेंगे, देखिए पॉलीथीन को इस तरह से निकाल लेंगे और इसको हम डस्टबिन में फेंक देंगे। और आप देख ही सकते हैं, देखिए कंघी में एक भी बाल नहीं फंसा है और इससे कि कंघी भी गंदा नहीं होगा। और देखिए अगर डैंड्रफ रहेगा ना तो वो भी वो पॉलीथीन में लगेगा, तो जो कंघी है ना वो एकदम से क्लीन रहेगा। तो बस इसको डस्टबिन में फेंक देना है। I hope ये आइडिया आप सबको बहुत ही अच्छा लगा है। मेरी जो अगली टिप है वो है बटर को लेके। जब भी हम फ्रिज में से बटर को निकालते हैं और जब हमें बटर यूज़ के लिए चाहिए होता है तो ये बहुत ही हार्ड होता है, जिस वजह से बटर निकल के नहीं आता है। देखिए इसको निकालना बहुत डिफ़िकल्ट होता है और अगर निकल निकल के आ भी जाता है ना तो ब्रेड में लगाना बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है, क्योंकि देखिए ब्रेड में इस तरह से हम बटर को स्प्रेड नहीं कर पाएंगे, क्योंकि देखिए बहुत ही हार्ड है ना, तो जिस वजह से अगर ब्रेड का हम टोस्ट भी बनाते हैं ना तो भी नहीं ये बटर अच्छे से स्प्रेड नहीं हो पाएगा। तो इसके लिए एक जुगाड़ू टिप आप क्या कीजिए, आप ले लीजिए टी स्ट्रेनर और टी स्टैंडर की मदद से इस तरह से बहुत ही ईजिली आप बटर को निकाल पाएंगे। चलिए दिखाती हूँ। सिंपली आपको टी स्ट्रेनर को बटर के ऊपर रख के ऊपर से नीचे की तरफ इस तरह से रब करना है और, और आप जैसे ही रब करेंगे ना बहुत ही स्मूथली बटर निकल के आएगा। अब आप ब्रेड में लगाएं या किसी रेसिपी में डालें तो बहुत ही आसान तरीका है इस तरह से बटर को निकालना। आई होप टिप अच्छी लगी है। अक्सर क्या होता है कि मिक्सी को यूज़ करने के बाद उसको हम ऐसे ही रख देते हैं, जिस वजह से मिक्सी बहुत ही गंदा हो जाता है। और कई बार क्या होता है मिक्सी को अगर साफ़ हम करते भी हैं ना तो ये डल पड़ जाता है इसको यूज़ करते करते। तो देखिए ये मिक्सी बहुत ही पुराना मिक्सी है मेरा, तो इसीलिए थोड़ा सा इसमें गंदगी फंसी हुई है। हालांकि मैं इसको क्लीन करती हूँ लेकिन बहुत ही ज़िद्दी वाला है, ये उठता नहीं है। अगर आप न्यू मिक्सी खरीदे हैं या तो फिर आपका मिक्सी बहुत ही डल हो चुका है तो इस टिप को आप फॉलो कर सकते हैं। इसके लिए आपको चाहिए केले का छिलका, क्योंकि केले के छिलके में कुछ ऐसे प्रॉपर्टी होता है जो क्लीनिंग के लिए बहुत ही हेल्पफुल माना जाता है। इससे पहले भी मैंने गैस स्टोव क्लीन करके दिखाया था, जिसको आप सबने बहुत ही पसंद किए हैं। बस केले के छिलके को इस तरह से मिक्सी में आप रब करते जाइए और उसके बाद आप गीले कपड़े से इसको वाइप कर लीजिए। उसके बाद आप देखिए मिक्सी का साइन बहुत ही अच्छे से आएगा। लेकिन हाँ, एक दिन दो दिन करने से नहीं होगा, इसको कंटिन्यू करना पड़ेगा। आई होप टिप अच्छी लगी है। अक्सर क्या होता है कि सीलन की वजह से जो लाइटर हम यूज़ करते हैं गैस जलाने के लिए, उसमें सीलन आ जाता है, जिस वजह से ये जलता नहीं है, तो फिर हम बहुत ही दिक्कत में पड़ जाते हैं। तो इसके लिए आप क्या कीजिए, जब खाना बनाना आपका हो जाएगा उसके बाद गैस स्टोव में इस तरह से आप लाइटर को डाल के रखें। बस इस बात का ध्यान रखें कि जलते हुए गैस में इस तरह से लाइटर को नहीं रखना है। जब खाना बन जाएगा उसके बाद देखिएगा गैस स्टोव गर्म ही रहता है, तो बस खाना बनाने के बाद जब आप गैस स्टोव को बंद कर देंगे ना, उसके बाद इस तरह से आप लाइटर को डाल के रखें। इससे ये होगा लाइटर में जितना भी सीलन या नमी रहेगा ना वो एकदम से ड्राई हो जाएगा और फिर से लाइटर जलने लगेगा। तो बस फ्रेंड आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आप सबको बहुत ही पसंद आया है। अगर पसंद आया है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends and thanks for watching.